तो कर्नाटक की इस लोक कथा का नाम है सुषमा की भक्ति। तो ये सुनते हैं इस लोक कथा को मेरे साथ, यानी आपकी अपनी नीति के साथ। बहुत समय पहले की बात है, देवगिरी पर्वत के समीप एक ब्राह्मण परिवार रहता था। ब्राह्मण की पत्नी का नाम था लक्ष्मी। यूँ तो परिवार खुशहाल था, किंतु घर में संतान नहीं थी। विवाह के कई वर्ष बाद लक्ष्मी ने अपनी छोटी बहन सुषमा से ब्राह्मण का विवाह करवा दिया। सुषमा ने एक पुत्र को जन्म दिया। सुषमा और लक्ष्मी माँ के लाड प्यार में बालक बढ़ने लगा। कुछ समय बाद लक्ष्मी को लगने लगा कि ब्राह्मण केवल अपने पुत्र से प्यार करता है। वह किसी, वह उसी को अपना धन देगा। बस उसी दिन से वह सुषमा के पुत्र श्रीनिवास से जलने लगी। इधर दुश्मा इन बातों से अनजान थी। वह शिव भक्ति, शिव भक्त थी। दिन में चार पाँच घंटे पूजा में बिताती थी। श्रीनिवास बड़ा हुआ तो एक सुंदर कन्या उसकी पत्नी बनी। सुषमा का पूजा पाठ और भी बढ़ गया। लक्ष्मी को एक दिन अपनी जलन मिटाने का अवसर मिल ही गया। श्रीनिवास नदी पर नहाने गया था। वह लौटा तो लक्ष्मी रोते रोते बोली, तुम्हारी पत्नी कुएँ में गिर गई। श्रीनिवास ने जो ही कुएँ में झांका तो लक्ष्मी ने उसे धक्का दे दिया। उसके बाद लक्ष्मी घर आ गई। सुषमा पूजा का प्रसाद बांटने गई तो कुएँ पर भीड़ लगी थी। ईश्वर की कृपा से श्रीनिवास बच गया था। वह माँ के साथ घर में घुसा तो लक्ष्मी उसे देखकर चौंक गई। लक्ष्मी ने उसे मारने की एक और योजना बनाई। रात को उसने दाल और चावल के जहरीले घोल से स्वादिष्ट डोसे तैयार किए। फिर बहुत प्यार से बोली, श्रीनिवास बेटा, मैंने तुम्हारे लिए बनाया है, आकर खा लो। श्रीनिवास भी बड़ी माँ की भावना जान गया था। उसने अपने स्थान पर कुत्ते को रसोई में भेज दिया। लक्ष्मी की पीठ मुड़ते ही कुत्ता डोसा उठाकर चंपत हो गया। डोसा खाते ही उसने दम तोड़ दिया। लक्ष्मी की सारी चालें नाकाम रही, तब उसने गुस्से में आकर पुत्र पर मूसल से वार किया। श्रीनिवास का सिर बुरी तरह घायल हो गया और वे बेहोश हो गया। सुषमा अपने पूजा के कमरे में थी। शिवजी से लक्ष्मी की क्रूरता देखी नहीं गई। वे प्रकट हुए और उसे शाप देने लगे। सुषमा सब कुछ जान गई थी। फिर भी उसने शिवजी से बहन के प्राणों की भीख मांगी। शिवजी से, शिवजी उसके दयालु स्वभाव और करुणा से अत्यधिक प्रसन्न हुए और बोले, सुषमा, तुम जैसे व्यक्तियों से ही संसार में धर्म जीवित है। तुम्हारा पुत्र श्रीनिवास भला चंगा हो जाएगा। मैं लक्ष्मी को भी क्षमा करता हूँ। तुम्हारी अखंड भक्ति के कारण आज से यह स्थान धुष्मेश्वर कहलाएगा। सबने आँखें बंद कर प्रणाम किया तो शिवजी ओझल हो गए। श्रीनिवास भी उठ बैठे, उठ बैठा मानो नींद से जागा हो। लक्ष्मी के मन का मैल धुल चुका था। पूरा परिवार पुनः खुशी खुशी रहने लगा। वास्तव में मानव का मानव से सच्चा प्रेम हो तो ईश्वर भक्ति है। तुम उसके बनाए प्राणियों से प्रेम करो, वह तुम्हें अपनाएगा। समाप्त।